जैपुर के जवाहर कला केंद्र के शिल्प ग्राम में चल रहे दिव्य कला मेले में खरिदारी के लिए लोगों का उत्सा नजर आ रहा है केंद्रिये सामजिक न्याय और अधिकारिता मंत्राले द्वारा दिव्यांग जन सशक्तिकरन विभाग के सहीयोग से आयोजित इस मेले में दिव्यांग जनों द्वारा प्रदर्शित किये गए उत्पादों को प्रदर्शित किया गया है वही देश के अलग-अलग राज्यों से आएक अलाकार मेले में सांस्कृतिक प्रस्तुतिया भी दे रहे है पाँच जुलाई तक चलने वाले इस मेले में कुल सौ स्टॉल्स लगाई गई है जिसमें देश के अलग-अलग राजियों के दिव्यांग जनों के द्वरा तैयार किये गए उत्पादों को प्रदर्शित किया गया है दिव्यांग जन शशक्ति करने भाग सामाजिक नयाय और अधिकारिता मंतरालय के द्वारा ये मेला लगाया गया है और यहां पर 75 स्टॉल्स हैं जो कि दिव्यांग जन भारत सरकार ने लगाया है मेले में दिव्यांग द्वारा तैयार किये गए उत्पादों की लोग खरीदारी कर रही है मेले में अच्छी बिकरी से दिव्यांग उद्यमी भी उत्साहित नजर आ रहे है अलग अलग राज्यों से आए दिव्यांग उद्यमियों का कहना है कि केंद्र सरकार की ओर से इस दिव्य मेले में उनके उत्पादों को बढ़ावा मिल रहा है और बिकरी भी हो रही है जिससे उन्हें आर्थिक संबल मिल रहा है में और जो इन्होंने अच्छी सुईदे किया है होटेल किया है रहने के लिए खाना पिना के लिए सुईदा भी अच्छा किया है और बिकरी भी आच्छा खाल रखते हैं और हमको मोधी सरकार ने भी अच्छा सपोर्ट किया है जो उन्होंने हमको घर के जैसे रखा है इदर मोधी सरकार और हमारे समाज कल्यान बंतराले का जो प्रयास है, यह बहुत प्रशनसिनी प्रयास है, जिसके अंतरगर्द दिव्यांग जन जो कलाकार हैं, जो भी वो प्रोड़क्ट्स बनाते हैं, उनको लिए एक प्लेस्मेंट है कि वो पूरे हिंदुस्तान में अपनी कला क का भी प्रदर्शन करें और उससे अपनी रोजी रोटी का भी इंतिजाम करें.